बॉलिवुड में अभिनेतरी राकी को एक ऐसी अभिनेतरी के तौर पर शुमार किया जाता है जिन्होंने सत्तर और असी के दशक में अपनी रूमानी अंदाज और साधगी भरे अभिने से सिने प्रेमियों को दीवाना बना दिया था और उनका यहीं अंदाज लाखों करोड दिलों पर राज करता है अपने अभिने और टालेंट के दम पर अपने दौर की बहतरी अभिनेतरी रह चुकी राकी गुलजार ने इतनी शोहरत और नाम बना लिया है कि उन्हें आज किसी पहचान की ज़रूरत नहीं है लेकिन क्या आप जानते हैं इतने बीते सालों में र रूबरू करवाते हैं नभे के दशक की इस बहतरीन अभिनेतरी का नाम राखी गुलजार है जिनका जन्म 15 अगस 1947 को बंगाली परिवार में पश्चिम बंगाल के राणा घाट में हुआ था और राखी के जन्म के कुछ घंटों बाद ही भारत आजाद हो गया था इन्होंने अपनी शुरुवाती पढ़ाई राणा घाट के गर्ल स्कूल से ही की है और आगे की पढ़ाई भी यहीं से पूरी की अगर बात करें इनके अभिने करियर की तो इन्होंने महंस 20 साल की उम्र में वधु वरन बंगाली मुवी से अपने करियर की शुरुवात की थ और इसी साल इन्होंने लाल पत्थर और पारस फिल्म में भी काम किया और राकी की लगातार तीनों ही फिल्में सूपर हिट रही इसी के साथ राकी बॉलिवुड की बहतरी नादा काराओं में शामिल हो गई इन्होंने अपने फिल्मी करियर में लगभग पिचानवे फिल्मों में काम किया है जिनमें कभी-कभी जमीन आसमान और आचल जैसी फिल्में शामिल है 80-90 के दौर में लीड आक्टरिस के बाद इन्होंने मा की भूमे का निभानी शुरू कर दी इन्होंने एक मा के रूप में अनाडी, खलनायक और बाजीगर जैसी फिल्मों में काम किया और इन सभी फिल्मों में इनके द्वारा किये गए किरदार को काफी पसंद भी किया गया और यही वज़ा है कि आज राकी गुलजार बॉलिवड इंडस्ट्री का एक जाना माना नाम है लेकिन आपको बता दें कि फिल्मी करियर के दौरान इन्होंने 1973 में मशूर गीतकार गुलजार से विवाह कर लिया था इस शादी से इन्हें एक बेटी भी हुई जिसका नाम मेगना गुलजार है पर कुछ समय बाद दोनों अलग हो गए क्योंकि गुलजार नहीं चाहते थे कि राकी फिल्मों में काम करें पर राकी ने करियर को चुना और गुलजार से अलग हो गई इनका फिल्मी करियर जितना शांदार रहा निजी जीवन में इन्होंने उतने ही दर्द देखे आपको बता दें कि अपने दौर की बहतरी नभिनेत्री राखी गुलजार आज पहले से काफी ज्यादा बदल चुकी है आज ये 73 साल की हो चुकी है और अब ये बहत बूर ही नजर आती है जिस वजह से इन्हें एक नजर में पहचान पाना काफी मुश्किल हो गया है दरसल हाल ही में इनका एक विडियो सामने आये था जो कि इनकी बेटी मेगना गुलजार ने अपने सोशल मीडिया पर अपलोड किया था उसमें राखी गुलजार अपने मुंबई वाले फार्म हाउस में खेती करती हुई नजर आई थी और इस तस्वीर में आप साफ तोर पर देख सकते हैं कि राखी गुलजार वक्त के साथ काफी बदल चुकी है जहां इनके बाल भी काफी छोटे नजर आ रहे थे और मेगना गुलजार का कहना है कि उनकी ममी को शोर गुल वाले माहौल में रहना बिलकुल पसंद नहीं है इसलिए वो अपने फार्म हाउस पर रहना पसंद करती है तो दोस्तों आपको राखी गुलजार के इस बदले हुए रूप के बारे में क्या कहना है आप अपनी राए हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही इंट्रेस्टिंग खबरें जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें